हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में chhattisgarh objective GK series का यह 53 नंबर का क्लास है। कितने नंबर का क्लास है? तो 53 नंबर का। इस वीडियो में हम टोटल कितने क्वेश्चन कवर करेंगे? तो टॉप हम लोग क्या है, 20 क्वेश्चन कवर करेंगे। टॉप हमारा क्या है, 20 क्वेश्चन को कवर करेंगे। लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो, ठीक है, तो आपका 35 से आपको क्या है 40 क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि देखो, आपको हर क्वेश्चन को लेकर आपको और भी क्या है इम्पोर्टेंट जो फैक्ट रहेगा उसको भी आपको बताऊंगा, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है महत्वपूर्ण है। ये ऐसे क्वेश्चन होंगे जो सभी प्रश्न हर बार, ठीक है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, मतलब बहुत बार आपको क्या है पूछे जाएंगे ये क्वेश्चन आगे भी, तो इसको आपको देखना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए, chhattisgarh के वन से संबंधित ये टॉपिक है और उसी से संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे तो उसको हम लोग देखेंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखेंगे तो आप ये हमारा देखो 60 क्वेश्चन तक हम लोग क्या है part 1, part 2, part 3 में देख चुके हैं। ये हमारा क्या है 61 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको आप लोग देखेंगे तो देखिए, कौन सा पौधा इंडियन जिनसेंग के नाम से जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन हमारा ये, ठीक है, अश्वगंधा को क्या है इंडियन जिनसेंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यह क्वेश्चन आया हुआ है, कब आया है? 2008 में आया हुआ है, तो देख लीजिए इस तरीके से होता है। चलिए, ये हमारा अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। औषधीय पौधा है, ठीक है, अश्वगंधा क्या है, एक औषधीय पौधा है। कुटरू स्थित है, जो कुटरू कहाँ स्थित है इसको आपको बताना है, तो इस क्वेश्चन का, ठीक है, सही आंसर है ऑप्शन ए, बीजापुर में है कुटरू, ठीक है। कुटरू गेम सेंचुरी कहाँ है? तो बीजापुर में है, ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा चीज़ है, जो कुटरू गेम सेंचुरी बीजापुर जिले में स्थित है। अब देखो, बीजापुर जिले में, अ, दो ठो वन्य जीव अभ्यारण्य है, दो ठो वन्य जीव अभ्यारण्य है, कौन कौन से? तो पामेड़ वन्य जीव अभ्यारण्य और भैरमगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। और एक क्या है राष्ट्रीय उद्यान, मतलब नेशनल पार्क है। तो इंदिरा, इंद्रावती नेशनल पार्क कहाँ है? तो इंद्रावती नेशनल पार्क आपका बीजापुर में है, ठीक है, बीजापुर में है इंद्रावती नेशनल पार्क का। तो इन सभी चीज़ों को आपको समझना है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किस प्रदेश को हर्बल स्टेट बनाने की घोषणा की गई है? तो ये जब क्वेश्चन पूछा था उस टाइम का बात है, ठीक है। तो अब हमारा क्या है, जो chhattisgarh है, ठीक है, अपना ये जो chhattisgarh को क्या है हर्बल स्टेट बनाने की घोषणा किया गया है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये भी। देखो, chhattisgarh में जैव विविधता एवं वन औषधि के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए छत्तीसगढ़ शासन द्वारा 2001 में छत्तीसगढ़ राज्य को हर्बल स्टेट घोषित किया गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आज भी पूछे जाते हैं कि छत्तीसगढ़ को हर्बल स्टेट कब घोषित किया गया था, तो 2001 में छत्तीसगढ़ को हर्बल स्टेट घोषित किया गया था, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये देखिए, जैव विविधता एवं वन औषधियों के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए, ठीक है, छत्तीसगढ़ सरकार ने इसे क्या किया था, हर्बल स्टेट की घोषणा किया था, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देखेंगे निम्न में किस वनोपज के उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान देश में प्रथम है। तो इसमें से कौन से वनोपज के उत्पादन में छत्तीसगढ़ का देश में प्रथम है, तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन हमारा ये, ठीक है, तेंदूपत्ता, ठीक है। तेंदूपत्ता के क्या है उत्पादन में छत्तीसगढ़ का प्रथम स्थान है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो ये जो खैर है, ठीक है, खैर वृक्ष है, खैर वृक्ष से क्या है, कत्था बनाया जाता है। और कत्था कारखाना कहाँ है, तो सरगुजा जिले में है। और कौन से जनजाति खैर वृक्ष से कत्था निकालता है, तो आपका खैरवार जनजाति, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है। आ, पिछ, पिछले वर्ष पिछली जो सरकार है, ठीक है, कांग्रेस की सरकार है, लाख लाख की जो खेती होता है, ठीक है, उसको भी क्या है कृषि का दर्जा दिया था, इंपॉर्टेंट है। ये जो बांस, ठीक है, प्रदेश में जो लाठी किस्म का बांस है सर्वाधिक मिलता है, ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ला लाठी किस्म की जो बांस है, ठीक है, लाठी उसका किस्म है वो क्या है प्रदेश में सर्वाधिक पाया जाता है, तो इम्पोर्टेंट है। इन सभी चीज़ों को आपको समझना है, क्योंकि देखो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से देखेंगे, देखो छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ तेंदूपत्ता के उत्पादक में देश के प्रथम स्थान है तथा राज्य के कुल तेंदूपत्ता उत्पादन में लगभग, ठीक है, सत्रह परसेंट, कितना परसेंट, मतलब भारत में जितने भी क्या है तेंदूपत्ता का संग्रहण होता है, ठीक है, उसका कितना सत्रह परसेंट क्या है छत्तीसगढ़ में होता है। तेंदूपत्ता संग्राहक, ठीक है, एक एक क्या चला था, एक योजना चला था तेंदूपत्ता संग्राहक, ठीक है, सामाजिक कल्याण योजना, कब चला था, तो पाँच अगस्त 2005 को। कब, पाँच अगस्त, ठीक है, पाँच अगस्त 2005 को यह चला था, ठीक है। पिछले बार जो कांग्रेस सरकार थी उन्होंने इसका नाम बदल कर क्या रख दिया, तो स्वर्गीय महेंद्र कर्मा, ठीक है, तेंदूपत्ता संग्राहक सामाजिक सुरक्षा योजना रखा गया था, ठीक है। वर्तमान में ये तेंदू तेंदू पत्ता है, ठीक है, उसका मानक बोरा कितने रुपए है, तो चार हज़ार रुपये प्रति मानक बोरा है, एक मानक बोरा है, ठीक है, मान के चलो एक मानक बोरा है, इसमें पचास हज़ार क्या है तेंदू पत्ता होता है, कितने हज़ार, पचास हज़ार तेंदू पत्ता होता है। तो इसमें देखो पचास की पचास पचास की कितने एक हज़ार बंडल होता है, ठीक है, पचास पचास की कितना एक हज़ार बंडल रहेगा, तो टोटल ये कितना हो जाता है, मतलब पचास पत्ते की एक बंडल रहेगा और एक हज़ार बंडल एक साथ होता है, तब उसको हम एक मानक बोरा कहते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को आपको समझना है, ठीक है। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा कथन छत्तीसगढ़ की वन संपदा के संबंध में सही नहीं है? तो इनमें कौन सही नहीं है उसको आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर देखेंगे तो ऑप्शन हमारा बी, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा क्या है, सही नहीं है। देखो साल और सैगोन दो प्रमुख वृक्ष है, बिल्कुल सही है, ठीक है। साल चालीस परसेंट है और सैगोन कितना, नौ परसेंट के आसपास है, ठीक है। आरक्षित वन, वन क्षेत्र, आरक्षित वन क्षेत्र संरक्षित वन क्षेत्र से कम है, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है। आरक्षित वन क्षेत्र संरक्षित वन क्षेत्र से अधिक है, इसलिए इस क्वेश्चन को क्या है, गलत कर, गलत है, गलत है, गलत में ही लेना है, क्योंकि गलत पूछा है तो उसको लेना है। फिर हमारा क्या हो गया, देखो साल वृक्ष का वन क्षेत्र प्रदेश में सबसे अधिक है, हाँ बिल्कुल सही है। घना वन क्षेत्र खुले वन क्षेत्र से क्या है, अधिक है, ये भी सही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को समझना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी था, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो ये क्वेश्चन का व्याख्या भी दिया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में आरक्षित वनों का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो तिरालीस दशमलव एक तीन प्रतिशत, ठीक है, चालीस दशमलव एक तीन प्रतिशत है, जबकि संरक्षित क्षेत्र कितना है, तो ये चालीस दशमलव दो दो प्रतिशत है, ठीक है। तो इसमें जस्ट पूछे थे कि आरक्षित वन संरक्षित वन से कम है, तो कम नहीं है, ज़्यादा है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन क्षेत्र के हिसाब से छत-, से छत्तीसगढ़ देश का कौन से बड़ा राज्य है, तो कौन सा बड़ा राज्य है इसको आपको बताना है, तो वन क्षेत्र के हिसाब से, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ देश का तीसरा बड़ा राज्य है, ठीक है। देश का कौन से राज्य है, तो तीसरा बड़ा राज्य है, इंपॉर्टेंट है छत्तीसगढ़। वह जब मैं आपको पढ़ाया था, ठीक है, तो उसमें आपको स्पष्ट बताया था थ्योरी क्लास में कि पहला कौन सा है, तो मध्य प्रदेश है, और दूसरा हमारा क्या है, अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। पहला मध्य प्रदेश, दूसरा अरुणाचल प्रदेश और तीसरा हमारा छत्तीसगढ़ है, ठीक है। ये क्या है, रिकॉर्डेड वन के हिसाब से, रिकॉर्डेड वन के हिसाब से, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का भारत में तीसरा क्रम है। इस संदर्भ में पहला तथा दूसरा क्रम मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश का है, ठीक है। अब इसको आप मान के चलो वन क्षेत्रफल के हिसाब से आप इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट को देखोगे, इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट, ठीक है, देखेंगे इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के हिसाब से, ठीक है। तो प्रदेश का वन क्षेत्रफल के दृष्टि से ये रिकॉर्डेड वन के हिसाब से तीसरा क्रम में है, ठीक है। और वनावरण के, वनारा, वनावरण में तीसरा है। छत्तीसगढ़ क्या है, रिकॉर्डेड वन के हिसाब से पूछे या इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट वनावरण में पूछेगा तो तीसरा स्थान पर है, पहला मध्य प्रदेश, दूसरा अरुणाचल प्रदेश और तीसरा हमारा छत्तीसगढ़। अगर वन क्षेत्र के दृष्टि से बोलेंगे, ठीक है, वन क्षेत्र के दृष्टि से अगर बोलेंगे तो इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के हिसाब से पहला स्थान मध्य प्रदेश का है, दूसरा महाराष्ट्र, ठीक है, तीसरा उड़ीसा और चौथा हमारा क्या है छत्तीसगढ़, और लास्ट है पाँचवें नंबर पर अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। पहला कहाँ है? पहला मध्य प्रदेश, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा उड़ीसा और चौथा छत्तीसगढ़ और पांचवा कौन से है? तो अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से वन क्षेत्रफल के आधार पर भारत के सबसे बड़े जिलों में, जिला नहीं राज्यों में, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन के हिसाब से देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वन प्रकार छत्तीसगढ़ में सबसे विस्तृत है? तो इनमें से कौन सा वन है जो छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा विस्तृत है? तो हमारा देखो साल वन क्या है, छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा विस्तृत है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन का व्याख्या देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे छत्तीसगढ़ के वनों के प्रजाति बहुलता के आधार पर वर्गीकरण के अनुसार सालों वनों का प्रतिशत, मतलब साल वन का जो प्रतिशत है कितना है, तो साल वन का जो प्रतिशत है चालीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत है, और जबकि सैगोन वन का कितना प्रतिशत है, तो सैगोन वन का नौ दशमलव चार दो प्रतिशत है, शेष जो तिरालीस दशमलव इतना जो मिश्रित वन है, ठीक है। मतलब उसके बाद क्या होगा, जैसे प्रजाति आधार पर हम वनों का वर्गीकरण करते हैं तो इस प्रकार से करते हैं, साल वन, सैगोन वन, ठीक है, और हमारा मिश्रित वन जो बहुत सारे वनों को मिलाकर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का ऑप्शन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ में वन विभाग का प्रशासकीय प्रमुख है? मतलब वन विभाग का प्रशासकीय प्रमुख कौन है? तो हमारा ऑप्शन ए प्रधान मुख्य वन संरक्षक क्या है, इसको पीसीसीएफ बोलते हैं, ठीक है, पीसीसीएफ बोलते हैं, ठीक है। वर्तमान में पीसीसीएफ कौन है? तो हमारा है देखिएगा श्रीनिवास राव, श्री श्रीनिवास राव क्या है वर्तमान में छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का प्रधान मुख्य वन संरक्षक है, ठीक है। Principal chief conservation of forest ऐसा इसका बोलते हैं इंग्लिश में, पीसीसीएफ का मतलब वैसी है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आपको समझना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, देखेंगे निम्नलिखित में से कौन गरियाबंद जिले में अवस्थित है? इनमें से कौन जो है गरियाबंद जिले में है तो आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का देखो सही आंसर है हमारा ए, उदयंती वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? गरियाबंद में है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान ये सभी कितना है, ये कहाँ है? तो ये बीजापुर में है, ठीक है, बीजापुर में है। मतलब इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बीजापुर में है, पामेड़ वन्यजीव अभ्यारण्य भी बीजापुर में है, भैरमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य भी बीजापुर में है, ठीक है। उदयंती कहाँ है? गरियाबंद में है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर डिटेल भी दिया हुआ है, ठीक। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। भैंसाधारा झील निम्नलिखित में से जिले में अवस्थित है। भैंसाधारा नामक जो झील है किस जिले में स्थित है, इसको आपको बताना है, ठीक है। तो देखो किस जिले में स्थित है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, बस्तर में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है? बस्तर में स्थित है, इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आपको समझना है, ठीक है। चलिए भैंसाधारा देखो, भैंसाधारा नामक जो क्या है स्थान है, वहाँ पर प्राकृतिक रूप से मगरमच्छों का क्या है शरण स्थल है। जैसे ही आपको मगरमच्छ आया सुनने में आया तो वैसे ही आपको एक चीज़ को और याद रखना है, कौन सा?
तो क्रोकोडाइल पार्क, क्रोकोडाइल पार्क कहाँ है? तो क्रोकोडाइल पार्क जांजगीर चांपा में के कोटनी, कोटमी सोनार में, ठीक है, कोटमी सोनार में है। 2006-7 में क्या है, इसको स्थापना किया गया था। और छत्तीसगढ़ के तीन जगह मान के चलो आपको कोटमी सोनार है और बस्तर जिले के ये भैंसाधारा नामक स्थान है, ठीक है, और आपका जो नारायणपुर के जाटलूर में, ठीक है, नारायणपुर के जाटलूर नदी के पास में क्या है, मगरमच्छों का प्राकृतिक निवास स्थल है। तो इसको भी क्या है पूछे जाते हैं, तो आपको समझना जरूरी है, ठीक है। चलिए, पर्यावरण संरक्षण मंडल का मुख्य कार्यालय कहाँ है? तो पर्यावरण संरक्षण मंडल का मुख्य कार्यालय कहाँ है? तो ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, भिलई में है, ठीक है। भिलई में क्या है, पर्यावरण संरक्षण मंडल का मुख्यालय कहाँ है, मुख्य कार्यालय कहाँ है? तो भिलई में है, ठीक है। इसकी स्थापना 2001 में हुआ था, ठीक है। पर्यावरण संरक्षण मंत्रालय का कार्यालय भिलई में स्थित है, इसकी स्थापना 2001 में हुआ था, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, समझना है आप लोगों को। साल वृक्ष को नष्ट करने वाला एक घातक कीड़ा है, तो क्या चीज़ है, उस कीड़े का नाम बताना है। तो हमारा इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है साल बोरर। साल बोरर क्या है, एक साल वृक्ष को नष्ट करने वाला क्या है, एक घातक कीड़ा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को देखो, प्रदेश का राजकीय क्या है वृक्ष हमारा साल है, तो साल वृक्ष से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं उसको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। आपको आनी चाहिए, हर फैक्ट आपको आनी चाहिए, ठीक है। साल का देखो वैज्ञानिक नाम क्या है, तो साल का वैज्ञानिक नाम है सोरिया रोबस्टा है। तो साल वन एक है, तो किस प्रकार का वन है पूछ रहे हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है। साल क्या है, एक पतझड़ वन है, ठीक है। साल क्या है, साल वन एक पतझड़ वन है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। देखिए साल वन सोरिया रोबस्टा शुष्क पर्णपाती अथवा पतझड़ प्रकार के क्या है, वन है, ठीक है। इसको शुष्क पर्णपाती भी बोलते हैं और पथवा पतझड़ भी वन बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखेंगे। साल वनों का द्वीप कहा जाता है, किसे साल वनों का द्वीप कहा जाता है? तो बहुत बार आपको बता चुका हूँ, थ्योरी क्लास पढ़े होंगे तो आपको याद रहा होगा, ठीक है। तो बस्तर को ही क्या है, साल वनों का द्वीप बोला जाता है, ठीक है। बस्तर को क्या है, साल वनों का द्वीप बोला जाता है। बस्तर को साल वनों का द्वीप कहा जाता है। बस्तर में कोमलनार, मंगनार क्षेत्र में ऊंचे ऊंचे वृक्ष पाए जाते हैं, जो नेपाल के तराई क्षेत्र में क्या है, जो साल वृक्ष पाया जाता है उन्हीं के समान इसे माना जाता है। तो ये चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट है, यही चीज़ को भी याद रखना है। कोमलनार और मंगनार में जो साल वृक्ष पाए जाते हैं वो नेपाल के तराई क्षेत्र में साल वृक्ष है उसी के समान क्या है, ऊंचे ऊंचे है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को देखेंगे। छत्तीसगढ़ शासन द्वारा प्रारंभ वृक्षारोपण महाअभियान 2010 का क्या नाम था? तो 2010 का क्या नाम है? तो, तो ऑप्शन बी है, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही है इस क्वेश्चन का, हरियर छत्तीसगढ़, ठीक है, हरियर छत्तीसगढ़ नाम था। 2010 में जब वृक्षारोपण का अभियान चलाया गया था तो उसका क्या नाम था, हरियर छत्तीसगढ़। इस क्वेश्चन को देखो पूछे हैं, बहुत बार पूछते हैं इसको, ठीक है, सभी को नहीं लिखा हूँ, कहाँ कहाँ और आया है उसको, ठीक है। भारत, भारत सरकार के द्वारा छत्तीसगढ़ राज्य के कितने वन संभाग को क्या है, वनों के वैज्ञानिक प्रबंधन की स्वीकृति दी गई है? तो कितने को वैज्ञानिक प्रबंधन की स्वीकृति दी गई है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी चौंतीस, ठीक है, चौंतीस को दिया गया है, ठीक है। ये चलो इस क्वेश्चन का देखो स्पष्टीकरण थोड़ा सा देख लेते हैं, व्याख्या। भारत सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ राज्य के, ठीक है, चौंतीस, चौंतीस वन मंडलों का वैज्ञानिक प्रबंधन की स्वीकृति दी गई है। मतलब देखो छत्तीसगढ़ में तैंतीस जिला है, अगर वन मंडल पूछेंगे तो एक एक्स्ट्रा बढ़ा लेना है, ठीक है। आपको याद करने का तरीका बता रहा हूँ। छत्तीसगढ़ में भी तैंतीस जिला है, उसको तो कभी भूलोगे नहीं, लेकिन क्या है वन मंडल पूछेंगे तो जस्ट आपको एक एक्स्ट्रा लेना है। तैंतीस, तैंतीस के आगे कौन से नंबर है, चौंतीस, तो चौंतीस वन मंडल है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको समझना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से प्रमुख वनोपज है। तो छत्तीसगढ़ का निम्नलिखित में से प्रमुख वनोपज कौन है? तो देखो छत्तीसगढ़ का प्रमुख वनोपज हमारा कौन कौन से है, तो हमारा साल है, ठीक है, सैगोन है और बीजा है। बांस को प्रमुख वनोपज में नहीं लेते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का देखेंगे तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, आ, ब और द. जिस क्वेश्चन में हमारा आ, ब और द रहेगा वो हमारा क्या है, सही आंसर होगा। तो इस क्वेश्चन का क्या है हमारा ऑप्शन सी में, ठीक है, ऑप्शन सी में क्या है, आ, ब और द दिया है, तो इसलिए क्या है हमारा यह सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखेंगे ऑप्शन क्या है, सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है, साल, सैगोन और बीजा, ठीक है। छत्तीसगढ़ में प्राप्त होने वाले प्रमुख वनोपज है, बाकी गौड़ या लघु वनोपज है। मतलब इसमें यह है कि जो हम लोग पढ़े थे ना, वो लघु वनोपज वाला मैं पढ़ाया था, वो वनोपज छत्तीसगढ़ के वनोपज, तो उसमें मैं दो तरीके से आपको पढ़ाया था, एक प्रमुख वनोपज जैसे मुख्य वनोपज और एक लघु वनोपज या गौण वनोपज बताया था। तो वही चीज़ों को इसी में पूछा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा देखो इस तरीका से क्या है क्वेश्चन है, ये व्यवहारिक क्वेश्चन होता है, ठीक है। ये क्या है, एक व्यवहारिक क्वेश्चन होता है जिसमें आपको तर्क लगाना पड़ता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की वन संसाधन के संबंध में निम्नलिखित कथनों को पढ़ना है, ठीक है। कौन कौन सी कथन है इसको पढ़ना है, तो देखो छत्तीसगढ़ का कुल वन क्षेत्रफल छियालीस दशमलव दो वन है, नहीं है, ये गलत है, ठीक है। बाकी हमारा छत्तीसगढ़ में आरक्षित वनों का ये सही है। छत्तीसगढ़ में संरक्षित वन चालीस दशमलव दो दो है, बिल्कुल सही है। छत्तीसगढ़ देश के कुल वनों का बारह दशमलव दो दो क्षेत्र करते हैं, ठीक है, तो ये भी सही है। तो हमारा जिस ऑप्शन में दो तीन चार सही रहेगा वो हमारा क्या है, सही आंसर रहेगा। तो चलिए कूट को देखते हैं, कूट में कहाँ है दो तीन चार, तो कूट में हमारा देखेंगे ऑप्शन बी में, ये जो बी ऑप्शन है इसमें है दो तीन चार सही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो पूरा चीज़ें लिखा भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखो थोड़ा सा और देख लेते हैं छत्तीसगढ़ राज्य में आरक्षित वनों का प्रतिशत, आरक्षित वन कितना है छत्तीसगढ़ में तो तिरालीस दशमलव इतना है, और संरक्षित वन कितना है तो चालीस दशमलव दो दो है। इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के हिसाब से अनुसार अनुसार छत्तीसगढ़ में वन वन तथा वृक्षावरण कितना है, वन तथा वृक्षावरण आपका है इकतालीस दशमलव दो दो, जो देश की कुल वन आवरण तथा वृक्ष आवरण की कितना है ये है, ठीक है, सात दशमलव आठ शून्य प्रतिशत है। तो ये क्या है, इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आपको समझना है अच्छे से। छत्तीसगढ़ की वन संपदा में के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें से कौन सी कथन जो सत्य है उसको आपको बताना है, ठीक है। तो देखो छत्तीसगढ़ में केवल साल वृक्ष का वन है, गलत है, ठीक है, साल वृक्ष का नहीं है और भी वृक्ष का वन है। छत्तीसगढ़ का वन क्षेत्र दक्षिणी भाग में स्थित है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की प्रमुख वन उपज तेंदूपत्ता है और छत्तीसगढ़ का संपूर्ण वन क्षेत्र राष्ट्रीय उद्यान है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का देखेंगे तो हमारा ऑप्शन सी क्या है, सही है, ठीक है। ऑप्शन सी क्या है इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में प्राप्त होने वाले गौण वनोपज में से तेंदूपत्ता एक प्रमुख है। उल्लेखनीय है कि संपूर्ण देश की कुल तेंदूपत्ता का सत्रह परसेंट छत्तीसगढ़ क्या करता है, संग्रहण करता है। हर्रा गोंद साल बीज, ठीक है, हर्रा गोंद साल बीज ये क्या है और क्या है जो लघु वनोपज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको इस जो वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की वन संपदा के संबंध में संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जो कथन सत्य है उसी को आपको बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या क्या पूछे हैं, छत्तीसगढ़ की प्रमुख वनोपज में से एक है, तो बांस क्या है, प्रमुख वनोपज नहीं है, लघु वनोपज है, तो ये क्या है, गलत है, ठीक है। तेंदूपत्ता छत्तीसगढ़ की लघु वनोपज में से एक है, हाँ ये सही है। छत्तीसगढ़ की वनोपज खुले बाजार में उपलब्ध है, नहीं, खुले बाजार में नहीं है, ठीक है। छत्तीसगढ़ को वन संपदा से साठ प्रतिशत राजस्व प्राप्त होता है, ऐसा नहीं, ये भी गलत है। तो हमारा इस क्वेश्चन का एक ही मात्र सही आंसर है, वो क्या है, ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। तो इस चीज़ों को आपको समझना है, ठीक है। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.